हेलो विद्यार्थियों, तो चलिए आज आज आपके लिए लेके आए हैं जीवों में जनन का part-4. और part-4 में इससे पहले तीनों पार्ट हो चुका है, वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए आज part-4 देखते हैं बिना टाइम पास किए हुए। देखिए इसमें जनन क्या होता है इससे बताया थे। तो जनन में आपको सबसे पहले लेसन जब शुरुआत part-1 में हुआ था तो जनन क्या होता है इसके बारे में चर्चा किया गया था, जिसको हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। और रिप्रोडक्शन मुख्यतः दो तरह का होता है, एक होता है सेक्सुअल, एक होता है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जिसमें बोलते हैं हिंदी में तो बोलते हैं लैंगिक, और एक होता है अलैंगिक, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अलैंगिक का प्रकार तो आगे बताए हैं, नर युग्मक मादा युग्मक संयोग करता है, बनता है युग्मनज। चलिए थोड़ा सा इसमें विस्तार से पूछता है कि अलैंगिक जनन कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। या कहेगा कि अलैंगिक जनन द्वारा होने वाली जनन क्रिया को बताएं। तो देखिए जनन क्रिया जो अलैंगिक जनन से होता है वह मुख्यतः होता है, एक होता है विखंडन से, एक होता है मुकुलन से, एक होता है बीजाणु जनन से, एक होता है कायिक प्रवर्धन से, और होता है पुनरुद्भवन से, ठीक है। यही पूरा आप लोग जान लेंगे तो अलैंगिक जनन का प्रकार समझ लेंगे, ठीक है। तो चलिए आज चलते हैं, पहला इसमें विखंडन क्या होता है, ठीक है। तो देखिए विखंडन क्या होता है बाबू, कहते हैं कि यह भी एक प्रकार का अलैंगिक जनन होता है। सब तो यहाँ से चल रहे सब अलैंगिक जनन है। यहाँ चलना है कि विखंडन किसे कहते हैं, तो कहते हैं कि जब कोई भी जीव, जब कोई भी जीव दो भाग में या दो से अधिक भाग में टूट जाए, जो जब भी कोई भी जीव दो भाग में या दो से अधिक भाग में टूट जाए तो टूट कर यदि नए नए जीव बनाएगा तो उसे हम बोलते हैं विखंडन। बात समझ में आएगा, फिर सुनिएगा। इसमें बोलते हैं कि जब जनन की वह क्रिया इसमें कोई भी जीव दो भाग या दो से अधिक भाग में टूट कर नए नए जीव बनाता है तो उस घटना को हम बोलते हैं विखंडन। जो मुख्यतः वो दो तरह का होता है, एक होता है द्विखंडन, द्विखंडन होता है, और एक होता है बहुखंडन, बहुखंडन, ठीक है। एक होता है द्विखंडन, एक होता है बहुखंडन, ठीक है। द्विखंडन को बोलते हैं बाइनरी फिजन और इसको बोलते हैं मल्टीपल फिजन, मल्टीपल फिजन इसको बोलते हैं binary fission, B I N A R Y binary fission, और यह होता है मल्टीपल फिजन होता है, ठीक है। तो देखिए द्विखंडन किसे कहते हैं, यही क्रिया में बोलना है कि विखंडन की वह क्रिया, विखंडन की वह क्रिया जिसमें जीव केवल दो ही भाग में टूटे, दो से अधिक भाग में नहीं, केवल दो ही भाग में टूटे और दो भाग में टूटकर नए नए जो बनाता है तो उसे कहते हैं द्विखंडन। और इसमें चलना है तो बोलना है विखंडन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो से अधिक भाग में टूटे और टूट कर नए नए जो बनाता है तो उसे बोलते हैं बहुखंडन, ठीक है। आते फिर से यहाँ बताएं, बोला जनन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो भाग में या दो से अधिक भाग में टूटता है और नए जीव बनाता है तो उसे बोलते हैं विखंडन। और विखंडन के तरह का होता है तो दो तरह के, एक होता है द्विखंडन, एक होता है बहुखंडन। यदि बात किया जाए द्विखंडन किसे कहते हैं तो बताए इसमें कि विखंडन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो ही भाग में टूटकर नए नए जीव बनाता है तो उसे द्विखंडन कहते हैं। इसमें बताएं कि विखंडन की ही वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो से अधिक भाग में, अनेकों भाग में टूटे और नए जो बनाएगा उसे बोलते हैं बहुखंडन। लेकिन जब तक परिभाषा आपको समझ में नहीं आएगा, एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए द्विखंडन क्या होता है, जैसे आप अमीबा को देखे होंगे, आप जानते हैं अमीबा एक अनुकूल स्थिति में, अमीबा एक कोशिकीय जीव होता है और अमीबा का जो भी स्थिति अनुकूल होता है, अनुकूल कहने का मतलब कि जैसा तापमान उसको चाहिए था, जैसा उसकी स्थिति चाहिए था वैसे ही रहता है, तो अमीबा की स्थिति अनुकूल कहलाता है। और अनुकूल में अमीबा केवल एक भाग से दो भाग में टूटकर नए नए जीव बनाता है। अर्थात कह सकते हैं कि अमीबा कोई शेप नहीं होता, वो कोई शेप नहीं होता है, यह केवल यहीं से दो भाग में टूट जाए और नए नए जीव बनाएगा तो उसे बोलेंगे द्विखंडन। जैसे में अमीबा का अनुकूल परिस्थिति में यह दो ही भाग टूटना होता है। लेकिन जब अमीबा का प्रतिकूल स्थिति चलावे, जैसे मान लेते हैं, सपोर्ट सपोज कर लेते हैं कि अब हम लोग यदि सोचते हैं कि हम लोग को प्रतिकूल स्थिति चलावे, प्रतिकूल क्या होता है कि जब हमारे अनुकूल वातावरण नहीं हो, यदि बाहर निकले तो पूरा ज्वालामुखी पड़ित रहे, कोई बाहर जाएगा, बाहर यदि निकले पूरा बाढ़ उड़ा रहेगा, बाहर को निकलेगा वो घर में रहेगा, वही हाल को बोलते हैं प्रतिकूल। जो आप चाहते हैं कि बाहर जैसा माहौल होना चाहिए था वैसा नहीं है, उसको प्रतिकूल कहते हैं। और आपको जहाँ बाहर जैसा चाहिए था वैसा ही है तो अनुकूल कहलाता है। तो प्रतिकूल कहा जाता है कि यदि कोई अमीबा का प्रतिकूल स्थिति चलावे, यानी बाहर का स्थिति एकदम उसके अनुकूल नहीं आवे, तो अमीबा भी बड़ा समझदार है। जैसे हम लोग को देखिए, अभी ठंडा विशेष गिर रहा था कुछ दिन पहले, हम लोग पर अनुकूल स्थिति तो नहीं था, अनुकूल होता तो उतना विशेष तरह से निहाली की आवश्यकता नहीं था, न निहाली की आवश्यकता था, न तोशक की आवश्यकता था, मतलब हम लोग को उतना बढ़िया बढ़िया स्वेटर पहनने की आवश्यकता नहीं था, कोट पहनने की आवश्यकता नहीं था, लेकिन हम लोग जैसा चाहते थे वैसा तापमान नहीं था। तो उससे हम लोग बचने के लिए क्या किए कि ऊपर से एक थोड़ा सा चादर चढ़ा लिए, जैसे कोट पहन लिए, जिससे हम लोग ठंडा से बच जाए। तो इसी तरह से कहते हैं कि जब अमीबा भी वही घटना होता है, अमीबा में यदि स्थिति आती है प्रतिकूल तो क्या करता है कि वो अपने ऊपर, जैसे मानते हैं कि अमीबा ही है, इसके अपने ऊपर वो चढ़ाता है लेयर, लेयर यानी सतह चढ़ाता है, और सतह को ही हम बोलते हैं, इसको कहा जाता है सिस्ट, सिस्ट कहा जाता है। और जो सिस्ट होता है बाबू ना, ये जो सतह बनता है यह बना होता है प्रोटीन का, और प्रोटीन के सतह से ही, ही यह अपने आप को घेर लेता है। फिर सुनिए, अमीबा की जब प्रतिकूल स्थिति आती है तो यह अपने ऊपर एक चढ़ाता है लेयर, उस लेयर का नाम सिस्ट होता है, जो बना होता है प्रोटीन का। लेकिन प्रोटीन का बना तो होता है और इस लेयर के अंदर होता है अमीबा, लेकिन अमीबा शांत नहीं होता है, अंदर अमीबा एक से दो, दो से चार, चार से छः ऐसे होते रहता है। तो बताइए कि जब तक लेयर रहेगा अमीबा तो शांत है नहीं, अंदर अमीबा अनेक टूटते रहेंगे, तो टूटते टूटते अनेकों हो जाते हैं। लेकिन जब स्थिति आती है अनुकूल, प्रतिकूल था तब ले चाहा था ना, जब अनुकूल आएगा तो यह सिस्ट का जो आवरण होता है, लेयर होता है, यह फट जाता है, और फट करके अंदर से जो अमीबा था बड़ी मानी वह अनेकों बाहर निकलेगा, और बाहर निकलने के बाद वही अमीबा जो बाहर निकलता है उसी क्रिया को हम बोलते हैं बहुखंडन। और बताइए अनेकों में निकला, एक नए जीव बना ना, तो उसी को बोलेंगे बहुखंडन। ठीक है, चलिए फिर से इसको रिपीट कर देते हैं। ले ली, देखिए विखंडन क्या होता है, बोल क्वेश्चन आएगा कि विखंडन द्वारा अलैंगिक जनन क्रिया को बताएं, तो बोलना यहाँ से आंसर बोलना है कि विखंडन एक अलैंगिक जनन है। ठीक है, इसमें बोलेंगे जनन की वह क्रिया, लाइन बदल के, जनन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो भाग में या दो से अधिक भाग में टूटकर नए नए जीव बनाता है तो उसे बोलते हैं विखंडन, ठीक है। अब नीचे से आएंगे, विखंडन मुख्यतः दो तरह का होता है, ठीक है। पहला बोलना है द्विखंडन, दूसरा बोलना है बहुखंडन। अब आइए द्विखंडन लिख देते हैं डैश, उसमें चलते हैं। तो द्विखंडन कहते हैं कि विखंडन की वह क्रिया, विखंडन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो भाग में टूटकर नए नए जीव बनाता है। विखंडन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो भाग में टूटकर नए नए जीव बनाता है उसे द्विखंडन कहते हैं, ठीक है। और एक हमें जैसे में लिखना है, जैसे में अमीबा अनुकूल परिस्थिति में दो भाग में टूटकर नए नए जीव का विकास करता है, ठीक है। ये हो गया द्विखंडन क्लियर। आते हैं बहुखंडन में, इसमें बोलेंगे डैश देकर लिखेंगे और बोलेंगे कि विखंडन की वह क्रिया, विखंडन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो से अधिक भागों में टूटकर नए नए जीव का विकास करता है उसे बोलते हैं बहुखंडन, ठीक है। और बहुखंडन में नीचे जैसा लिखना है तो बताना है कि अमीबा प्रतिकूल स्थिति में, प्रतिकूल यानी कि बताइए कि प्रतिकूल स्थिति में अपने ऊपर एक चढ़ाता है लेयर जिसे सिस्ट कहते हैं, वह प्रोटीन का बना होता है और इस सतह के अंदर अमीबा का लगातार विखंडन होते रहता है और जब स्थिति अनुकूल आती है तो यह सिस्ट का आवरण फट जाता है और अंदर से अनेक अमीबा बाहर निकलते हैं जिसे बहुखंडन कहते हैं। इसका एग्जाम्पल कंप्लीट हो गया। चलिए आइए बाबू अगला चलते हैं। इसके बाद चलते हैं मुकुलन। मुकुलन में आप इसका समझिए इंग्लिश होता है बडिंग, और मुकुलन क्या होता है तो इससे देखिए पहले आप जानते होंगे जैसे कि और चना उना फुला के आप खाए होंगे। चना में क्या होता है कि पहले उसको गीला कीजिए और गीला करके उसको भींगे कपड़ा में रख दीजिए, एक उसमें से निकलता है अंकुरन, और अंकुरन के बाद ही चने से एक नए पौधे का विकास होता है। यदि इसके अलावा कोई और पौधा भी देखा जाए जो बीज वाला हो उसमें सभी में यही घटना होता है। जैसे आम का भी देखा जाए तो आम का पहले आठी होता है, आठी में से कहीं एक निकलता है, थोड़ा सा, थोड़ा सा उभार आता है, उस भाग से ही एक नए पौधे का विकास होता है। तो जो किसी पौधे के मुकुलन की क्रिया से नए पौधे का बनना, देखिए विस्तार चलते कैसे होता है। देखिए मान लेते हैं चना देखते हैं, ये हटाइए इसको, अमीबा, देखिए चना देखते हैं, चना कुछ इस तरह का होता है, कुछ इस तरह का चना होता है। आप देखिए कभी चना का जब नए पौधे का विकास होगा चना से, तो इसमें जो बाहर के जो सबसे ऊपर का एरिया है ना, इससे थोड़ा सा निकलता है इस टाइप का, और यही धीमे धीमे इसको में से नए पौधे बनते हैं, यहाँ जड़ बनाता है, फिर पत्ती बनाता है, ठीक है। और यानी कि ये किसी भी पौधे या किसी भी बीज या किसी पौधे के किसी भाग से एक पहले उभार आता है, और उभार आने की क्रिया जो भाग बनता है इसी को बोलते हैं मुकुल। क्या बोलते हैं? मुकुल कहते हैं। और मुकुल में सभी आवश्यक अंग जैसे कि जड़, तना, पत्ती, शाखा बन जाता है ना मुकुल में। यही मुकुल जो निकला था इसमें सभी आवश्यक अंग बन जाता है। तो ये अपने माता पिता से अलग होकर, जिसको हम बोलते हैं जनक जीव, जनक जीव कहा जाता है अपने माता पिता को, ठीक है। तो जैसे मुकुल में सभी आवश्यक अंग बन जाते हैं तो मुकुल के माता पिता से अलग होकर यह एक नए पौधे का विकास होता है। इसी क्रिया को हम बोलते हैं मुकुलन। क्या बोलते हैं? मुकुलन। चलिए फिर से आते हैं, बताते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, मुकुलन से आप क्या समझते हैं? तो बोलना है कि यह एक अलैंगिक जनन होता है। इसमें किसी पौधे के किसी भाग में एक उभार आता है, उभार को ही हम क्या बोलते हैं? मुकुल कहते हैं। उभार आता है उसे मुकुल कहते हैं। और मुकुल में सभी आवश्यक अंग जैसे कि जड़, तना, शाखा, पत्ती आदि बन जाते हैं, तब वह अपने जनक जीव से, यानी माता पिता बताए थे, जनक जीव से अलग होकर एक नए पौधे का विकास करता है, तब उसे हम लोग कहते हैं मुकुलन क्रिया कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, उम्मीद है समझ में आएगा। आगे चलते हैं, बीजाणु जनन किसे कहते हैं? तो देखिए इसमें कहते हैं कि यह भी एक अलैंगिक जनन होता है। अलैंगिक जनन सब तो ही चल रहे हैं। तो देखिए इसमें एग्जाम्पल थोड़ा सा एक फोटो बना लेते हैं तब समझ में आएगा। <clears throat> देखिए इसमें बीजाणु जनन क्या होता है, जैसे आप एगो पौधा देखिए, पौधा में होता है एक राइजोपस होता है, राइजोपस कुछ इस तरह का होता है, ठीक ना। और इसमें बाहर वाला भाग जो है इसको बोलते हैं बीजाणु धनिया बोलते हैं, बीजाणु धनिया कहते हैं, ठीक है। वो धनिया वाला नहीं है जो धनिया आप समझ रहे हैं, बीजाणु धनिया होता है। और इसके अंदर अनेकों छोटे छोटे कण होते हैं जो बीजाणु कहलाते हैं बाबू, इसको बोलते हैं बीजाणु, ठीक है। और यही जानते हैं क्या कहा जाता है कि जैसे ए, किसी बीजाणु जनन की क्रिया किसमें होगा, तो यह सामान्यतः छोटे जीव में देखे जाते हैं। छोटे जीव में क्या होते हैं, तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले इसमें देखे जाते हैं तो होता है बीजाणु धनिया, और बीजाणु धनिया में अनेकों बीजाणु होते हैं, बीजाणु अनेकों होते हैं। जब ये धनिया फटता है तो धनिया फटने के पश्चात वह बीजाणु बाहर निकलता है और वायु की सहायता से फैल जाता है चारों तरफ, और फैल करके नमी प्राप्त करती है, और फिर वही सीजन में उससे एक नए पौधे बनता है, तो उसे बोलते हैं मु-, ए, बीजाणु जनन कहते हैं, ठीक है। जैसे आप देख सके तो इसमें आप, आप हमारे क्षेत्र के ही होंगे आसपास के, तो आप जैसे जानते हैं जहाँ जहाँ सरसों होता है उस सरसों के खेती में देखिए क्या होता है। सरसों कटने से पहले आप देखे होंगे सरसों का कुछ इस तरह का आकार होता है, लंबे लंबे, इसमें कई सारे सर-, कण होते हैं। और सरसों में क्या होता है कि उसका पहले धनिया बाहर से होता है, और यदि समय पर नहीं कटे तो धनिया अपना से फट जाता है और आधा सरसों खेत में ही रह जाता है, आधा सरसों घर पे आता है, ठीक है। तो इसी तरह से जैसे सरसों के बाहर का एगो परत होता है पतला सा, उसमें अंदर छोटे से छोटे कण होते हैं जिसको सरसों को बीजाणु कह सकते हैं, और बाहर का जो थैली होता है उसको बीजाणु धनिया आप कह सकते हैं, ठीक है। तो कहते हैं कि जब यही सरसों का जो धनिया था इसके अंदर कण होते हैं, अनुकूल स्थिति आएगा तो ये फट जाएगा और अगले ईयर सरसों आप न भी रोपे आपके खेत में नए सरसों का विकास होगा, वह जो क्रिया होगा वही बीजाणु जनन कहलाएगा, ठीक है। चलिए इसको विस्तार से बता देते हैं, सुनिए बाबू। देखिए इसमें कहना है बीजाणु जनन किसे कहते हैं, तो बोलना है कि यह एक अलैंगिक जनन होता है। इसमें यह सामान्यतः छोटे बड़े जीव में होते हैं, बड़े नहीं सामान्यतः छोटे जीव में होते हैं। और इसमें कहते हैं कि इसमें एक पौधे के बीजाणु धनिया होती है और बीजाणु धनिया में अनेक छोटे छोटे बीजाणु होते हैं, ठीक है। जब अनुकूल परिस्थिति आती है तो यही धनिया फट जाता है और अंदर से अनेक बीजाणु बाहर निकलते हैं और बाहर निकलने के बाद वह वायुमंडल से फैलकर नए नए जीवों का विकास करता है, नए नए पौधे का विकास करता है। तब उस क्रिया को हम लोग बोलते हैं बीजाणु जनन, ठीक है। और उसके बाद आप इसको राइजोपस का नाम लिख करके नीचे एग्जाम्पल में आप इसको फोटो बना सकते हैं। इतना ही बनाइएगा, इतना पूरा बीजाणु धनिया लिखिएगा, बीजाणु लिखिएगा और राइजोपस लिखिएगा, ठीक है। जितना बोले हैं उसके बाद नीचे एग्जाम्पल में राइजोपस लिख के, राइजोपस लिख करके इसको फोटो बनाइएगा, ठीक है। इसका कंप्लीट हो जाता है। और इसका एक बात और देखे है तो देखो हम लोग के आसपास में एगो जैसे एगो ऐसी देहाती भाषा होता है, चचरमोची के बच्चा कहल जाता है। जैसे कहल जाता है किसको, तो आलू के खेत में जानते हैं कभी जाइएगा ना तो उसके आल पर एक कंट काटिनोमा एक पौधा होता है जिसके पत्ती में भी कांटा होता है, हरे हरे भाग का होता है, वह पीला पीला उसमें फूल निकलता है और बिना रोपे हर सीजन में उससे एक नए पौधे बनते हैं। जैसे आप आलू काटिएगा, आलू आलू कबारिएगा तो उसमें आल पर ही एक कांटा होता है, उसमें पीला पीला फील होता है। जब होली के मौसम में, अभी होली है ना, होली के समय बीत जाएगा तो हमारे मार्च के समय में ए, उसमें गर्मी के मौसम में ऊपरे फूल के हट के एगो बनाता है, इस तरह के थैला बनाता है और ये मैं जानते हैं इसी में से फटेगा और काले काले बीज निकलता है मंगरेला टाइप के, ठीक है, और उससे एक नए पौधे बनते हैं। तो आप देखिए कभी आलू के खेती में वो कंटा रोप आता नहीं है, लेकिन हर साल वो कंटा चलाता है। तो उसमें जो घटनाएं होती है वह भी बीजाणु जनन होता है। यानी पहले से धनिया होता है, उसमें बीजाणु होता है, जब अनुकूल स्थिति आती है तो फटता है और उससे अनेक बीजाणु से नए पौधे का विकास होता है, ठीक है। आप इस बात समझ रहे होंगे। चलिए आगे आते हैं बाबू, कायिक प्रवर्धन से क्या समझते हैं? कायिक प्रवर्धन से आप क्या समझते हैं? देखिए इसमें क्या होता है, थोड़ा सा इसमें विस्तार से देखेंगे ये क्या होता है। वो फोटो बनाइएगा, रोक करके वीडियो आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ये फोटो बना लीजिएगा इसमें। चलिए एक में आते हैं, एक में कहते हैं कि यह भी एक अलैंगिक जनन होता है और इसमें कहते हैं कि किसी जीव के किसी भी भाग से, किसी जीव के किसी भी भाग से एक नए पौधे का विकास होता है। किसी पौधे के पत्ती काट देते हैं नए पौधे बन जाता है, तना काटते हैं नए पौधे बन जाता है, जड़ से भी नए पौधे बन जाता है। तो उस क्रिया को ही हम बोलते हैं कायिक प्रवर्धन, ठीक है। फिर सुनिएगा, यह एक अलैंगिक जनन है। जब किसी जीव के किसी भी वर्धी भाग से, वर्धी कहते हैं सूखा हुआ भाग से नहीं, जैसे मान लीजिए किसी पौधे के गुलाबे के से आपको नए गुलाब बनाना हो तो क्या गुलाब का जो सूखा हुआ डंक है उसको ला के अगर रोपिएगा, वो दिक्कत है। तो जो हरा भाग उसी को वर्धी कहते हैं। तो बोलते हैं किसी पौधे के किसी वर्धी भाग से एक नए पौधे का विकास होना ही कायिक प्रवर्धन कहलाता है, ठीक है। इसको वेजिटेटिव प्रोपेगेशन कहते हैं इंग्लिश में, एक कायिक प्रवर्धन कहलाता है, ठीक है। और कायिक प्रवर्धन कई तरीके से होता है, जड़ से भी होता है और तना से भी होता है। देखिए कुछ तना का हम आपको पार्ट लेकर आए हैं। देखिए तना का तना से भी होता है और जड़ से भी होता है, ठीक है। और आपको तना जड़ के अलावा पत्ती से भी होता है, जैसे ब्रायोफिलम का पत्ती। आपसे बोलेगा कि पत्ती द्वारा कायिक प्रवर्धन को बताएं, तो बोलना है कि पत्तियों से एक नए पौधे का विकास होना पत्तियों द्वारा कायिक प्रवर्धन कहलाता है। जैसे में आप कह सकते हैं ब्रायोफिलम कह सकते हैं, या हमारे आसपास का जो सीज होता है ना, या फिर आप एलोवेरा देखे होंगे, उससे भी एक नए पौधे तुरंत बन जाता है। तो पत्ती से नए पौधे का बनना पत्ती द्वारा कायिक प्रवर्धन कहलाता है, ठीक है। फिर सुनिए क्वेश्चन बोलेगा पत्ती द्वारा कायिक प्रवर्धन से आप क्या समझते हैं, तो बोलना है आपको है शुरुआत से कि जब किसी पौधे किसी पौधे के किसी भी वर्धित भाग से एक नए पौधे का निर्माण हो जाता है तो उस क्रिया को हम बोलते हैं कायिक प्रवर्धन, ठीक है। और कायिक प्रवर्धन में आप कह सकते हैं कायिक प्रवर्धन अनेकों अंग से होते हैं। इसमें पहला आप बताइएगा पत्ती से, तना से, जड़ से आप बता सकते हैं, ठीक है, नए पौधे बनते हैं। और आइए शाखाएं से भी बनता है। शाखाएं में आप देखें आसपास, हमारे आसपास मुनगा का पेड़ होता है, मुनगा, मुर्गा नहीं मुनगा, मुनगा, जिसमें आप देखे होंगे एक नए पौधे का बन विकास होता है, किसी भाग से काटते हैं नए पौधे बनता है, ठीक है। तो चलिएगा हमें कुछ तना से किससे किससे बनता है जरा समझते हैं। तो देखिए तना मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। एक होता है प्रकंद, एक होता है शल्ककंद, एक होता है स्तंभकंद, एक होता है अकंद, ठीक है। यदि आपसे कहा जाएगा कि तना कितने प्रकार के होते हैं तो बोलना है प्रकंद, शल्ककंद, स्तंभकंद और अकंद, चार प्रकार के होते हैं। और चार का इंग्लिश होता है रेजोम, बल्ब, ट्यूबर और कर्म होता है, ठीक है। और देखिए इसमें आपको प्रकंद किस पौधे का हम लोग यूज करते हैं, किस पौधे का खाते हैं, तो वह होता है हल्दी और अदरक। हल्दी का पौधा आप देखे होंगे तो हल्दी के प्रकंद भाग से ही एक नए पौधे का विकास होता है और प्रकंद को ही हम लोग खाने में यूज करते हैं। और अदरक जिसको आदि कहते हैं, और आदि से ही एक नए पौधे का विकास होता है, तो उस पौधे का हम कौन सा भाग खाते हैं, प्रकंद खाते हैं बाबू, ठीक है। आगे चलते हैं, नंबर टू होता है शल्ककंद। शल्ककंद यानी किसी पौधे का हम लोग तना भाग खाते हैं। यदि आपसे कोई पूछ दे कि प्याज का कौन सा भाग खाते हैं, जड़ खाते हैं कि तना खाते हैं, तो तना खाते हैं। और तना का भी कौन सा भाग खाते हैं, तो शल्ककंद खाते हैं। इसी से नए पौधे का विकास भी होता है और इस, इसी को भाग को हम लोग खाते भी हैं सर। तो देखिए शल्ककंद किसमें पाए जाते हैं, प्याज और लहसुन में पाए जाते हैं, ठीक है। और आते हैं अगला स्तंभ कंद। स्तंभ कंद भी तना का भाग है और इसके अंदर आता है आलू। आलू का हम लोग तना खाते हैं और तना का स्तंभ कंद खाया जाता है, ठीक है। आगे चलाते हैं तो अकंद, ये भी एक तना का भाग है। इसमें आता है आपका ओल सर, और ओल भी एक तना का भाग हम लोग खाते हैं। ओल जड़ नहीं खाते हैं, आप लोग कंफ्यूज होंगे, ओल का जड़ खाते हैं, ओल का हम लोग तना खाते हैं, ठीक है। इसमें आप ओल के अलावे और भी कह सकते हैं जिसको आप कंदा, कंदा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो अकंद में ओल, कंदा ये सब आ सकता है, ठीक है। और यह भी तना का एक भाग होता है वो, ठीक है। आगे चलते हैं, जड़ क्या होता है। जड़ में देखिए जड़ कितने प्रकार के होते हैं, तो जड़ आपको होते हैं चार प्रकार के, ये भी होता है। एक होता है तुर्क मूल रूप होता है, नंबर टू होता है कुर्भा मूल रूप या कुंभा मूल रूप कहते हैं, और थर्ड होता है शंकु मूल रूप होता है, शंकु मूल रूप।
और चौथा होता है गांठदार मूल रूप होता है, गांठदार मूल रूप। अब देखते हैं किसका किसका कौन सा जड़ हम खाते हैं। तो जड़ में पहला होता है तुर्क मूल रूप। और तुर्क मूल रूप आता किसमें है? तो मूली में आता है। आप कहीं मूली का यूज किए होंगे तो मूली का बोले आपसे कौन सा भाग खाते हैं, तो लगता है तना या जड़, तो हम लोग जड़ खाते हैं। और जड़ खाते हैं तो जड़ का कौन सा हिस्सा खाते हैं बाबू? तो तुर्क मूल रूप को कहते हैं। इससे इंग्लिश होता है फ्यूसीफॉर्म होता है, ठीक है। तुर्क मूल रूप का मूली में इसी के भाग को खाते हैं, इसके इंग्लिश में होता है फ्यूसीफॉर्म। चलिए आगे आते हैं। तो जड़ होता है बाबू, और जड़ में कुंभा कुरभा मूल रूप या कुंभा मूल रूप होता है। और यह किस में होता है यूज करते हैं हम लोग है तो सलजम या चुकंदर में, ठीक है। चुकंदर आप कभी खाए होंगे जिससे ब्लड की मात्रा बहुत अधिक शरीर में बनता है। चुकंदर हम लोग के लिए लाभकारी होता है। यदि चुकंदर आप खाते हैं तो आपके लिए लाभकारी बहुत ज़्यादा। किसी किसी के शरीर में ब्लड की कमी होती है तो चुकंदर सलाह दिया जाता है, भले स्वाद में आपको पसंद आए या नहीं आए, लेकिन आपके शरीर के लाभदायक है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं खाने में, ठीक है। तो चुकंदर का कौन सा भाग खाते हैं? कुरभा मूल खाते हैं या कुंभा मूल खाते हैं। किसके हिस्से का? जड़ के हिस्से का, ठीक है। आगे चलाते हैं बाबू, थर्ड में आपका शंकु मूल रूप क्या होता है? तो शंकु मूल रूप बोलते हैं कॉनिकल फॉर्म कहते हैं, ठीक है। और शंकु मूल रूप कॉनिकल फॉर्म में क्या कौन सा किस में पाया जाता है? तो वह पाया जाता है गाजर में। देखिए गाजर और मूली एक तरह के देखने में लगता है, लेकिन दोनों में अंतर है। यह गाजर जो है जड़ का कौन हिस्सा है? शंकु मूल रूप है, लेकिन मूली जो है तुर्क मूल रूप है, ठीक है। और आगे आते हैं बाबू, जड़ का सबसे लास्ट हिस्सा गांठदार मूल रूप, यानी कि जड़ का ही एक गांठदार मूल रूप कहा जाता है। इस ये हम लोग किस में खाते हैं? तो शकरकंद में खाते हैं। शकरकंद के पौधा आप देखे होंगे तो उसमें खाते हैं। और इसी में जानते हैं आपको पूरा तरह से जड़ का हो गया क्रिया, तना का हो गया, तना के टाइप का होता है, चार टाइप के, प्रकंद, शलकंद, स्तंभकंद और अकंद। किसमें पौधे में पाए जाते हैं उधर लिखा हुआ है, आपको बताया भी। और जड़ भी होता है चार तरह के, तुर्क मूल रूप, कुर्भा मूल रूप और शंकु मूल रूप, और एक होता है गांठदार मूल रूप, ठीक है। और एक पति बताया जिसमें ब्रायोफिलम की पति था, ठीक है। चलिए इसको फिर से हाल ही बता देते हैं, पूरा रिवाइज कर लेते हैं ताकि पूरा एक बार एक छोटा सा क्लास में, छोटा सा समय में सब के सब रिवाइज हो जाए। चलते हैं। तो देखिए अलैंगिक जनन बताया कि मुख्यतः पाँच, पाँच से छः प्रकार का होता है, ठीक है। एक होता है विखंडन, एक होता है मुकुलन, एक होता है बीजाणु जनन, एक होता है कायिक प्रवर्धन और एक होता है पुनरुद्भवन। इसको अभी बिना बताए हैं, बताते हैं। फिलहाल देखिए विखंडन क्या क्या होता है। बताया कि जब कोई भी जीव दो भाग या दो से अधिक भाग में टूट जाए और टूट के नए नए जीव बनाता है तो उसे बोलते हैं विखंडन, ठीक है। विखंडन दो तरह के होते हैं, एक होते हैं द्विखंडन, एक होते हैं बहुखंडन। बताया कि विखंडन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो भाग में टूटे और नए जीव का विकास करता है तो उसे बोलते हैं द्विखंडन। फिर बताए कि विखंडन की वह क्रिया जिसमें कोई भी जीव दो से अधिक भाग में टूटे उसे बोलते हैं बहुखंडन। एग्जाम्पल बताए थे कि अमीबा अनुकूल स्थिति में दो भाग में टूटता है और प्रतिकूल आता है तो दो से अधिक भाग में टूटता है, जिसके ऊपर सिस्ट का आवरण होता है, प्रोटीन का बना होता है, ठीक है। चलिए आते हैं मुकुलन में। एक हम बताया कि जब भी किसी जीव के किसी वर्धी भाग में एक उभार आता है, उभार को बोलते हैं मुकुल, और मुकुल में सभी आवश्यक अंग बन जाने के बाद जब वह अपने जनक जीव से अलग होकर नए जीव की उत्पत्ति करता है तो उसे बोलते हैं मुकुलन। जैसे मैं आप कुछ बता सकते हैं, चना का बता सकते हैं, आलू बता सकते हैं, जिससे मुकुलन क्रिया होती है। चलिए आगे बताते हैं बीजाणु जनन। तो बताया कि यह भी अलैंगिक जनन है, यह प्रायतः छोटे जीव में देखा जाता है और इसमें जीव के बीजाणु धनिया होता है, उसमें अनेक छोटे छोटे बीजाणु होते हैं और वह धनिया अनुकूल परिस्थिति में फट जाता है और फट करके बाहर वह बीजाणु बाहर निकलते हैं और वायु के माध्यम से फैलकर नए जीव का विकास करता है, तो उसे बीजाणु जनन कहते हैं। चलिए आगे आते हैं कायिक प्रवर्धन। तो इसमें बताएं कि किसी भी जीव का, किसी भी जीव का किसी भाग से एक नए पौधे का विकास होना कायिक प्रवर्धन कहलाता है, जो मुख्यतः चार तीन तरह से होता है, बता सकते हैं। शाखाएं से होता है, तना से होता है और जड़ से होता है। शाखाएं से, इसमें बता सकते हैं आप पत्ती से, तो पत्ती से एक नए पौधे का बनना पत्ती द्वारा कायिक प्रवर्धन कहलाता है। और जिसमें बताया ब्रायोफिलम का पत्ती, आपसे बोलेगा तना द्वारा कायिक प्रवर्धन बताइए, तो बताना है कि चार तरह से होता है। प्रकंद से किसमें होता है, हल्दी अदरक में। सरकंद से किसे होता है, प्याज लहसुन में। ये किससे होता है, आलू में। ये किसमें होता है, ओल में। तो आपको इसमें ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं कि बताइए ओल का तना का कौन सा भाग से नए पौधे का विकास होता है या कौन सा भाग हम लोग खाते हैं, तो क्या बोलेगा, अकंद बोलिएगा। ठीक है, ये आपसे बोल देगा कि बताइए चुकंदर के किस भाग को खाया जाता है, तना को, जड़ को या शाखा को या पत्ती को। ठीक है, तो क्या बोलेगा, जड़ को, और उसमें भी किसका, कुरमा रूप को। ठीक है, आगे आते हैं बाबू, इसमें एक क्वेश्चन और बच रहा है, पुनरुद्भवन। देखिए इसमें कहते हैं कि जब भी किसी जीव के पुनरुद्भवन को ही आप कह सकते हैं खंडी भवन या खंडीकरण भी कहीं क्वेश्चन पूछा जाता है, खंडीकरण, खंडी भवन या पुनरुद्भवन, तो सब एक में आता है सर। ठीक है, तो चलिए पुनरुद्भवन क्या होता है सुन लेते हैं। इसमें कहते हैं कि जब भी किसी जीव का, जब भी किसी जीव का एक भाग के अनेकों भाग से जितने भाग काटे और प्रत्येक भाग से नए नए जीव का विकास होता है, उसी भाग को हम बोलते हैं पुनरुद्भवन या रीजनरेशन। जैसे छोटा सा एग्जाम्पल देख लें तो आप लोग देखे होंगे बिछौती की जो पूछी होता है ना, पूछी पूछी छिपकली का निचला पूछी, पूछी को काट दीजिए आप, पूछ को काटने के बाद उससे नए पूछ का निर्माण होता है। पूरा शरीर में नहीं, पूरा शरीर में घटना नहीं, हम थोड़ा सा एग्जाम्पल के बताएं। चलिए पूरा एग्जाम्पल सटीक में आइए। तो देखिए प्लेनेरिया होता है, प्लेनेरिया कुछ इस टाइप का होता है। ठीक है, इसमें हर एक भाग में होता है केंद्रक। आप कहीं से भी इसको काट, इसको काटते हैं तो इससे नए पौधे का विकास होता है, नए जीव का विकास होता है, यानी इसका सभी जगह हो जाता है सेंट्रल। सेंटर कहीं भी काटे, आप यहाँ से भी काटते हैं तो इससे एक नए जीव का विकास होगा, प्लेनेरिया नए जीव बनेंगे। और कहीं किसी हिस्से से काटते हैं, यानी किसी खंड से, किसी खंड से नए जीव का विकास होना हम लोग कहते हैं पुनरुद्भवन कहते हैं। ठीक है, इसका सबसे सटीक एग्जाम्पल है, दो एग्जाम्पल ज़्यादा पूछता बाबू, एक होता पूछता है हाइड्रा और एक पूछता है प्लेनेरिया। प्लेनेरिया इसका एग्जाम्पल जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव में, ठीक है सर। तो देखिए हाइड्रा और प्लेनेरिया एग्जाम्पल है किसका, पुनरुद्भवन का। फिर सुनिए इसको कहते किससे हैं, तो बताया कि यह एक अलैंगिक जनन होता है। इसमें बताया कि जब भी किसी जीव के किसी भाग से, किसी कटे भाग से नए जीव का विकास होना पुनरुद्भवन कहा जाता है, ठीक है। और उसमें जैसा मैं बता सकते हैं हाइड्रा और प्लेनेरिया कह सकते हैं, ठीक है बाबू। इसके बाद आपका इतना ही, इसके में आपका part-4 तक जीवों में जनन हो गया है। इसके बाद अगले आते हैं पार्ट में, तो उसमें पार्ट में आपको आएगा जीवों में जनन से अगला जो चैप्टर होगा वह पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन होता है, ठीक है। उसका शुरुआत करते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। और वीडियो को शेयर कीजिए।